हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे tamatar और hare pyaz की ऐसी viral chutney जिसका टेस्ट इतना अमेजिंग है कि आप एक बार इसे ट्राई कर लेंगे ना तो आप बार बार इसी को बनाकर खाएंगे। बिल्कुल देसी तरीके से बनाएंगे जिसमें मसाले भी बहुत कम जाएंगे और पाँच मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए तीन मीडियम साइज़ की pyaz. pyaz को आपने एकदम रफली स्लाइस करना है। आप pyaz का साइज़ चेक कीजिए, मैं कितने साइज़ में से काट रही हूँ, क्योंकि जो कटिंग चॉपिंग अच्छी जानते हैं वो बहुत ज़्यादा बारीक काट सकते हैं, तो आपको बहुत बारीक नहीं काटना है, नॉर्मल काटना है। अगर आप भी चॉपिंग बोर्ड यूज़ करते हैं तो pyaz को हाथों से खोलकर इसके लच्छे बना लें, क्योंकि जब भी हम pyaz को चॉपिंग बोर्ड पर काटते हैं तो वो चिपकी रह जाती है, अलग नहीं होती है। चलिए अब हम नेक्स्ट स्टेप पर आते हैं। एक कढ़ाई में हम सरसों का तेल ऐड करेंगे और इस recipe को बनाने के लिए थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ होता है। जो ऑयल बच जाए sabzi बनाने के बाद आप इसे नेक्स्ट recipe में यूज़ कर सकते हैं। इस चटनी को बनाते हुए आपने दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला कि गैस फ्लेम एकदम हाई रखें, दूसरा कि आपको इसमें लोहे की कढ़ाई या एल्यूमिनियम की कढ़ाई या नॉन स्टिक भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको इसमें स्टील की कढ़ाई यूज़ करना अवॉइड करना है, क्योंकि स्टील के बर्तन में आप खाने को ज़्यादा नहीं भून सकते हैं और इस sabzi का तभी टेस्ट आएगा जब इसकी अच्छे से भुनाई होगी। pyaz को आपने एकदम सॉफ्ट होने तक पकाना है, इसे हमें ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। अब इसमें चार बड़े साइज़ के tamatar ऐड करेंगे और tamatar को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। और ये देसी tamatar मैंने इसमें यूज़ करे हैं इस recipe में, क्योंकि इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, ये थोड़े से खट्टे होते हैं और sabzi के अंदर एक नेचुरल सी खटास लाने के लिए आप लोकल टमेटोज़ यानी कि देसी tamatar का ही यूज़ करें। एक tamatar मैं आपको काट के भी दिखाती हूँ, देखिए कैसे मैंने काटा है, बिल्कुल ऐसे ही आपको रफली काट कर इसमें tamatar ऐड करने हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ में ही इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। सिर्फ यही दो मसाले आपको ऐड करने हैं और कोई भी मसाला इसके अंदर नहीं जाएगा। लेकिन अभी ये recipe कंप्लीट नहीं हुई है, अभी इसमें और भी चीज़ें बाकी है, तो आप वीडियो कंटिन्यू रखें। यहाँ पर मुझे आन्या भी हेल्प कर रही है। आन्या ने आटा गूंद कर बहुत ही प्यारे प्यारे से फुलके बनाए। इधर sabzi भी अच्छे से भुन चुकी है, आप देख सकते हैं ऑयल इसमें से सेपरेट हो चुका है। sabzi को आपने तब तक भुनना है जब तक वो हल्की हल्की कढ़ाई में जब चिपकने लग जाए, आपको पता लग जाएगा sabzi अच्छे से भुन चुकी है। उसके बाद आप इसमें हरी pyaz ऐड करेंगे और ये तीन हरी pyaz के पत्ते हैं। हरी pyaz डालने के बाद आपको मुश्किल से कुछ सेकंड के लिए ही इसे पकाना है, बहुत देर नहीं करना है। और तुरंत ही इसके अंदर आपने थोड़ा सा हरा धनिया काट के डालना है और इसे गर्मा गर्म आप रोटी के साथ, चपाती के साथ सर्व करें। जब भी आपका कुछ हल्का खाने का मन करे या बहुत जल्दी आप कुछ बनाना चाहते हैं तो ये recipe एकदम परफेक्ट है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो बैचलर्स है, बिगनर्स है या घर में कोई sabzi नहीं है, मसाले नहीं है, तो उस टाइम पर आप इस recipe को बना सकते हैं। तो आप भी जल्दी से जाकर इस recipe को ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।